हेलो फ्रेंड्स, आज जो ये recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वैसे तो मेरे दिमाग में ये कई दिनों से चल रही थी कि मैं आपके साथ ये शेयर करूँ, लेकिन मैं कर नहीं पा रही थी क्योंकि पितृपक्ष चल रहे थे, नवरात्रि चल रहे थे, तो हमारे यहाँ प्याज का इस्तेमाल नहीं हो पा रहा था, इसलिए मैं ये सब्ज़ी नहीं बना पा रही थी। और ये recipe मेरी फैमिली की तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। मेरे बच्चे टिफ़िन में अधिकतर ये ले जाना पसंद करते हैं, रोटी पराठों के साथ यही खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मैंने काफ़ी टाइम बाद आज ये बनाई है, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। तो यहाँ मैंने कढ़ाई रखी है, इसमें मैंने हींग डाली है। डेली वाली जो हींग होती है उसमें थोड़ा सा टुकड़ा तोड़कर मैंने इसमें डाला है और जीरा डाला है, जीरा चटकने लगा है। जैसे ही मैंने इसमें अदरक और हरी मिर्च, घिया कस करा हुआ अदरक और बारीक कटी हुई हरी मिर्च मैंने इसमें डाल दिया है और इसको पकाया है। फिर मैंने इसमें बारीक कटी हुई तीन प्याज ली है। ये आप चॉपर में भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये हाथ से काट के बनाना पसंद था तो मैंने इसको हाथ से काटा है। चॉपर में ये ज़्यादा बारीक हो जाता है, इसलिए मैंने इसको हाथ से ही काटा है। तो ये मैंने इसमें डाल दी है प्याज और इसको अच्छे से इसको चला लेंगे। थोड़ी देर तक इसको चलाते रहेंगे जब तक ये लाइट पिंक ना हो जाए। हल्की सी इसको भुनते रहने देंगे, इसमें अभी कुछ नहीं डालेंगे हम। और आप एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये प्याज भुन गई है तो मैंने इसमें दो तीन टमाटर, बड़े साइज़ के टमाटर, अगर आपके पास छोटे साइज़ के हैं तो तीन ले लीजिए, अगर बड़े साइज़ के तो दो टमाटर मैंने इसमें काट कर मिक्स कर दिए हैं। और अब इसको थोड़ी देर पकने दिया। फिर मैंने इसमें मसाले डाले हैं, एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाली है मैंने इसके अंदर। मैं मिर्च थोड़ा कम ही खाना पसंद करती हूँ, इसलिए लाल मिर्च कम यूज़ करती हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। फिर इसमें मैंने एक चम्मच कसूरी मेथी डाला है, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। फिर मैंने इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाला है। नमक से ही ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से गल पाएँगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पक पाएँगे और सभी मसालों का टेस्ट इनके अंदर जा पाएगा। इसको फिर से मैंने अच्छे से चला लिया है ताकि मसाले अच्छे से मिल जाएं, नमक अच्छे से पूरे मसालों में मिल जाए, पूरे pyaztamater में मिल जाए अच्छे से। मेरा दावा है आपको ये recipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आपके बच्चों को, तो इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है video को पूरा देखिए और ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपने ये recipe कभी नहीं बनाई है। फिर इसको मैंने ढककर थोड़ी देर के लिए, कम से कम दस मिनट के लिए पककर रखने के लिए छोड़ दिया है मंदी आंच पर। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आप चेक करते रहिएगा, नहीं तो ये लगने का भी डर रहता है।
जलने का डर रहता है, इसलिए मैंने तो मंदी आंच पर करके इसको 10 मिनट के लिए इसको छोड़ दिया है। फिर मैंने इसको हटाकर प्लेट देखा है तो देखिए ये बहुत ही सही से गल गई है, बहुत ही अच्छे से पक गई है, बहुत ही सुंदर कलर आया है इसका और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रही है, बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। और ऐसा मन कर रहा है इसको देखकर कि बस खा ही जाओ इसको सारी, मैं ही खा जाऊँ इस सारी सब्जी को। ये मैं जितनी भी सब्जी बना लूँ, ये वाली recipe हमेशा ना कम ही पड़ जाती है। चाहे मैं तीन प्याज तीन टमाटर की बना लूँ, चाहे आधा किलो pyaztamaterkirecipe बना लूँ, कितनी बना लूँ, बच्चे इतना भर भर के खाते हैं इसको कि मेरी तो सब्जी की टेंशन ही ख़त्म हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो ये मैंने फ्रंट कैमरा करा है तो इसलिए थोड़ी धुंधली आनी शुरू हो गई है। मैंने प्लेट में लगाई है ये सब्जी और फिर मैंने थाली भी लगाई है। आप भी आ जाइए, आप भी जल्दी जल्दी सब्जी टेस्ट कर लीजिए, खाना खा लीजिए। ये मैंने थाली तैयार करने के लिए लगा दी है। मैंने इसमें सब्जी लगाई है और मेरे पास दाल रखी थी, मैंने वो रखी है और फिर रोटियां लगाई हैं। आशा करती हूँ मेरी ये video आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी है, ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ इस video को लाइक व शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए और, और इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार अगर आपने कभी नहीं की है। Thank you, thanks for watching.